लेकिन बर्खास्त करने से जो आजाद आवाजें हैं उन्हें जहां पहुंचना होता है वहां पहुंचती हैं, रुकती नहीं है। इस देश में महिलाओं के प्रति अपराध लगातार बढ़ रहे हैं। मणिपुर में जो हो रहा है, मणिपुर की जनता ने जो बर्दाश्त किया है, उसको कहते हैं सर से पानी का ऊपर होके गुजरना। दोस्तों, महिलाओं के सम्मान की बात करने वाला यह देश, महिलाओं के मान को सर्वोपरि रखने वाला यह देश, और इस देश के प्रधानमंत्री जी, जब ये घटनाएं अप्रैल के दूसरे हफ्ते से घटित होना शुरू हुई मणिपुर में, तब से लेके आज तक आठ देशों में जा चुके हैं, आठ देशों में जा चुके हैं। आठ देशों में जाके पता नहीं क्या क्या बातें करी, लेकिन इस देश की आधी आबादी, मणिपुर की आधी आबादी के ऊपर जो हुआ उस पर मोदी जी ने एक शब्द नहीं बोला, एक आवाज नहीं निकली उनके मुंह से। मोदी जी मौन हो गए, जबकि जाने जाते हैं कि बड़ा शानदार स्पीच देते हैं भाई साहब, बहुत बढ़िया भाषण देते हैं, बहुत अच्छी बातें कहते हैं। लेकिन जब बात आई कि मणिपुर के ऊपर जो घटनाएं हो रही हैं, जो अत्याचार हो रहा है, महिलाओं का खुलेआम बलात्कार हो रहा है, उस पर आप चुप क्यों हैं? अभी तक उनसे बोला नहीं गया। एक समाज के तौर पे मुझे लगता है कि हमें भी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए, हमें भी सामूहिक रूप से शर्मिंदा होना चाहिए। लेकिन मैं पूछना चाहता हूं, मैंने देखा कुछ लोग कह रहे हैं मणिपुर के मुख्यमंत्री इस्तीफा दो। इस देश के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी प्रदेश के मुख्यमंत्री की तो है ही, इस देश के गृह मंत्री की भी है। मैं इस मंच से पूछना चाहता हूं आप लोगों से, आप में से कितने लोग सहमत हैं? हाथ उठा के बताइए कि मुख्यमंत्री के साथ साथ देश के गृह मंत्री अमित शाह को भी इस्तीफा देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? इस्तीफा देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? इस्तीफा देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? बताइए। मणिपुर में न बेटी बच रही है, न घर बच रहा है, और केंद्र की सरकार इन सारे अत्याचारों के ऊपर चुप्पी लगा के बैठी हुई है। मेरे साथ कई सारे पार्टी के सम्मानित लोग, सीनियर लोग मंच पे मौजूद हैं। वे साथी भी अपनी बात धीरे धीरे रखेंगे। धीरे धीरे मैं इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाऊंगा, लेकिन मेरे साथ अगर आप चाहते हैं कि यह देश बचे, अगर इस देश को बचाना है तो किसको हटाना है दोस्तों? इस देश को हटाना है तो किसको बचाना है? इस देश को हटाना है तो बचाना है तो किसको हटाना है? तो मेरे साथ जोर से नारा लगाइएगा, मोदी हटाओ, मोदी हटाओ, मोदी हटाओ, मोदी हटाओ। मोदी हटाओगे तो देश बचेगा, मोदी जी रहेंगे तो देश, और खाली देश नहीं दोस्तों, यह देश नहीं बचेगा, यह देश, देश का संविधान नहीं बचेगा, इस देश की डेमोक्रेसी नहीं बचेगी। सारी समस्याओं का एक रामबाण इलाज है मोदी जी को। आप लोगों को पता होगा कि जब मणिपुर के अंदर ये घटनाएं शुरू हुई, मोदी जी ने विदेश जाने का कार्यक्रम शुरू कर दिया। मैं आपको पूरी क्रोनोलॉजी बताता हूं। सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल से ये घटनाएं शुरू हुई और उसके बाद मई के महीने से उन्नीस मई को मोदी जी जापान चले गए, इक्कीस मई को पपुआ न्यू गिनी चले गए, बाईस मई को ऑस्ट्रेलिया चले गए, बीस जून को अमेरिका चले गए, चौबीस जून को इजिप्ट चले गए, तेरह जुलाई को फ्रांस चले गए, पंद्रह जुलाई को यू ए ई चले गए। इन तमाम देशों में गए, इन तमाम देशों में दुनिया भर की बातें की, इन तमाम दुनिया भर के देशों में जाने के बाद भी, वहां अपनी बात कहने के बाद भी उनके मुंह से मणिपुर के लिए एक शब्द नहीं फूटा। दोस्तों, ऐसे प्रधानमंत्री हमने चुन लिए। सोचिए आप, मध्य प्रदेश के अंदर टाइगर प्रोजेक्ट का अपडेट लेने की चिंता है, लेकिन हमारे ही देश का हिस्सा मणिपुर लहूलुहान है, महिलाओं की अस्मिता सरेआम लूटी जा रही है, हत्याएं हो रही है, बलात्कार हो रहा है, लेकिन टाइगर प्रोजेक्ट की चिंता करने वाले मोदी जी को मणिपुर के महिलाओं की चिंता नहीं है, मणिपुर के नागरिकों की चिंता नहीं है। उनका अपना भारतीय जनता पार्टी का विधायक टाइम मांग रहा है, मोदी जी के पास टाइम नहीं है। क्या कर रहे हैं मोदी जी, क्या कर रहे हैं भाई? यहां वहां की बात कर रहे हैं। मणिपुर के विषय पर, मणिपुर में जो हालात है उसके ऊपर ब्रिटेन की संसद में चर्चा होती है, लेकिन इस देश का दुर्भाग्य है जिसके प्रधानमंत्री मोदी जी हैं कि उनके राज में हमारे अपने देश की संसद में मणिपुर के ऊपर चर्चा नहीं हो रही है, मणिपुर के चर्चा अंदर चर्चा नहीं हो रही है। और जो चर्चा करवाना चाहता है उस संजय सिंह जी को मोदी जी पूरे सत्र के लिए बर्खास्त करा दे रहे हैं। ये हालत है इस देश के अंदर लोकतंत्र, ये आलम है इस देश के अंदर लोकतंत्र का, ये स्थिति बनी हुई है। इसलिए दोस्तों जरूरी हो जाता है, बहुत आवश्यक हो जाता है कि हम एकजुट हो, हम इकट्ठे हो और इकट्ठे होकर हक के साथ खड़े हो, इंसाफ के साथ खड़े हो, अन्याय के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद करें। मेरे साथ एक बार जोरदार नारा लगाइएगा, इंकलाब, इंकलाब, इंकलाब। बड़ा इंटरेस्टिंग है। मैं मंच पे स्वागत करता हूं नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से आम आदमी पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष भाई कुलदीप जी का बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आप सबने देखा होगा, पिछले कई सालों में मैं भी बहुत क्लोजली मोदी जी का ट्विटर हैंडल जो है टाइमलाइन पे देख रहा हूं। किसी क्रिकेटर की उंगली टूट जाती है तो मोदी जी ट्वीट कर देते हैं, करते कि नहीं करते हैं? कोई क्रिकेटर का उंगली टूट गया था, ट्वीट कर दिए थे। ब्राजील का कोई खिलाड़ी था भाई, उसको कुछ चोट लग गया, उस पर भी ट्वीट कर दिया था। मंगोलिया में कहीं एक बार कुछ हो गया था, उस पर भी ट्वीट कर दिया था। लेकिन मणिपुर के अंदर सैकड़ों लोग मर गए, हजारों घर जल गए, हजारों महिलाओं का बलात्कार हुआ, एक शब्द ट्वीट कर पा रहे हैं न बोल पा रहे हैं, एक शब्द न ट्वीट कर पा रहे हैं न बोल पा रहे हैं। और उनके खुद के विधायक है होकिब जी, पूरा नाम उनका पौलीलाल होकिब जी है, वो खुद समय मांग रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा। आप सोचिए, हम सबने एक वीडियो देखा, उस वीडियो ने मानवता को शर्मसार किया। हम सब अंदर से आहत हुए, उस वीडियो को लेकर आहत हुए, हम आहत हुए, तकलीफ पे आए। तब इस देश के अंदर महिलाओं के हितों की, मान सम्मान की रक्षा के लिए कमीशन बना हुआ है, वो जाग गया और कह रहा है इसके ऊपर कुछ न कुछ होना चाहिए। ये तीन महीने पहले का पुराना वीडियो, जिसके जिसकी जानकारी उस कमीशन को एक महीना पहले से थी, कोई एक्शन नहीं लिया गया। बताइए आप, क्या हो रहा है इस देश के अंदर? महिलाओं के आत्मसम्मान की, मान सम्मान की, इज्जत की रखवाली जिन हाथों में है, जिन कंधों पे है, वो कंधे टूटे पड़े हैं, वे लोग सो रहे हैं। हम और आप जैसे लोग जिस दिन जाग जाएंगे, इन लोगों को जागना पड़ेगा। इसलिए हम और आप आज यहाँ जंतर मंतर पर इकट्ठा हुए हैं, इसलिए हमको आपको जंतर मंतर पर इकट्ठा होना पड़ रहा है कि यहां से हम जाए तो एक चिंगारी लेकर अपने सीने में जाएं और दुनिया के लोगों को बताएं कि मोदी जी की चुप्पी इस देश के संविधान को, देश के लोकतंत्र को खत्म कर रही है। देश बचाना है तो मोदी जी को, देश बचाना है तो मोदी जी को हटाना पड़ेगा, और कोई ऑप्शन नहीं है। मेरे साथ इस मंच पे आम आदमी पार्टी की राष्ट्रीय प्रवक्ता रीना गुप्ता जी हैं। मैं रीना गुप्ता जी से आग्रह करूंगा कि इस संवेदनशील मौके पर आए मंच पे और अपनी बात रखें। रीना गुप्ता जी। एक और निवेदन है, अगर संभव हो तो, हालांकि रीएडजस्टमेंट में काफी समय लगेगा, लेकिन अगर कैमरे के साथ थोड़ी जगह बना ले तो सामने वाले साथी उनका व्यू कट नहीं होगा, वो देख भी पाएंगे, आप भी रिकॉर्ड कर पाएंगे। अदरवाइज वो लगातार एक केओस स्थिति बनी है, कोई इधर से पीप आउट करने की कोशिश कर रहा है, कोई यहाँ से बैठ जाएंगे तब भी राहत मिलेगी थोड़ा बहुत। प्लीज अगर कॉपरेट कर सकते हैं।
भाइयों और बहनों, पहले तो मैं आप सबका आभार प्रकट करूंगी कि आप आज यहाँ आए और अपना गुस्सा दिखाने के लिए यहाँ पे इकट्ठे हुए। कई बार ऐसा होता है, हम सोचते हैं कि एक हमारे जाने से क्या हो जाएगा, और यही कारण है कि इतने मोदी सरकार के कार्यकाल में जो महिलाओं के ऊपर अत्याचार होते रहे हैं और वो उनके कानों पर जूं तक नहीं रेंगती, क्योंकि उनको लगता है कि ये सब चलता रहेगा और हम शासन करते रहेंगे। आपको याद होगा जब वोट मांगने की बारी थी तो इन लोगों ने नारा दिया था, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। लेकिन जब से मोदी जी का शासन आया है, सबसे ज्यादा महिलाओं के साथ बलात्कार हो रहा है। ये पहला इंसिडेंट नहीं है जो मणिपुर में हुआ है। आपको याद होगा उन्नाव का केस हुआ, कठुआ का केस हुआ, अंकिता भंडारी का केस हुआ, ऐसे कितने हजारों केसेस हुए हैं। और हर समय हमने देखा है कि भारतीय जनता पार्टी हमेशा बलात्कारियों के साथ खड़ी हुई है। जब इन्होंने ये नारा दिया था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तब ये बताना भूल गए कि हमें भाजपाइयों से ही अपनी बेटियों को बचाना पड़ेगा। हर केस में, मणिपुर के केस में भी यही हुआ है कि जो वीडियो तीन महीने पुराना था, सारे लोग जो थे वो भारतीय जनता पार्टी के लोग थे। यही कारण था कि किसी को तीन महीने तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। जब वीडियो वायरल हुआ तो फौरन लोगों को पकड़ा गया और ये लगातार ऐसा ही करते आ रहे हैं। आपको याद होगा कि बिल्किस बानो के केस में इन्होंने ये बोला कि ये जो रेपिस्ट हैं वो रेपिस्ट नहीं है, वो संस्कारी हैं। एक पार्टी जो हमेशा महिलाओं के खिलाफ ऐसे बयान देती रहती है, उसको कोई हक नहीं है हमारे देश में शासन करने का। और जब ये सब चल रहा था तो मोदी जी गए हुए थे अमेरिका में घूमने, फ्रांस में घूमने। वहां फ्रांस में यूरोपियन यूनियन में चर्चा चल रही थी कि मणिपुर में क्या चल रहा है, और मोदी जी दिल्ली में बैठे हुए थे, उनको सुनाई नहीं पड़ा कि मणिपुर में क्या चल रहा है। जिस किसी ने वो वीडियो देखा, मैंने जब वीडियो देखा मेरे को रात भर नींद नहीं आई। एक महिला होने के नाते, एक माँ होने के नाते, एक नागरिक होने के नाते मेरा दिल दहल गया कि हमारे देश में ऐसा कैसे हो सकता है कि तीन महीने पहले ये हुआ और किसी को पकड़ा तक नहीं गया।
वो इसीलिए हुआ क्योंकि वहां की जो सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है मणिपुर में, वो सरकार पूरी तरह इसमें मिली हुई है। ना वहां के मुख्यमंत्री ने इस्तीफा दिया, ना वहां किसी पुलिस वाले को तलब किया गया, ना किसी को सस्पेंड किया गया। कोई इसके लिए किसी की जिम्मेदारी नहीं है, कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है और मोदी जी तो मौन बैठे हुए हैं। तो ऐसे समय में यहाँ पे इकट्ठा होके बहुत जरूरी है कि हम ये बताएं कि ये हम सहन नहीं करेंगे। हमारे देश में इस तरह के कांड को अब हम सहन नहीं करेंगे और मोदी जी को जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि मणिपुर में तीन सौ पचपन की धारा लगी हुई थी। तीन सौ पचपन धारा का मतलब होता है कि सीधे सीधे जो गृह मंत्री होते हैं, अमित शाह जी की जिम्मेदारी होती है लॉ एंड ऑर्डर की, तो किसी ने कुछ नहीं जिम्मेदारी ली, किसी ने को किसी ने इस्तीफा नहीं दिया। वहीं जब मोदी जी मुख्यमंत्री हुआ करते थे और विपक्ष में हुआ करते थे तो फौरन हर जगह पहुंच जाते थे, फौरन बयान देने पहुंच जाते थे। जब केदारनाथ की घटना हुई, हेलीकॉप्टर लेके पहुंच गए। और अब मणिपुर जाने का उनके पास टाइम नहीं है, क्योंकि इनकी आंखों में बहनों का, माँ का, बेटी का, किसी का कोई सम्मान नहीं है। और अब समय आ गया है कि हम सब मोदी जी से पूछें कि मोदी जी, जब आपने कहा था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो आपके शासन में ये कैसे हो रहा है? आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, आपको जवाब देना पड़ेगा, संसद के सामने भी जवाब देना पड़ेगा, संसद के बाहर भी जवाब देना पड़ेगा। और यही एक सवाल हमारे माननीय सांसद संजय सिंह जी ने उठाया और उनको बर्खास्त कर दिया गया। मैं पूछना चाहूंगी कि मोदी जी ऐसे बिजी कहाँ हैं कि वो संसद के सामने जाके जवाब नहीं दे सकते कि मणिपुर का जो कांड हुआ है, तीन महीने पुराना कांड, आपकी पुलिस सो रही थी, आपकी national commission for women सो रही थी, सब सो रहे थे। और जब मुख्यमंत्री को बोला गया तो मुख्यमंत्री ने कहा कि ऐसा एक नहीं सौ और घटना हुई है। जैसे ये बहुत आम बात है कि आप किसी का भी रेप कर दो, किसी को भी नोचो खसोटो, किसी को भी खेतों में ले जाओ, कुछ भी करो। ये ये इस तरह का जो एटीट्यूड है उसके खिलाफ हमें आवाज उठानी पड़ेगी। और आप सब लोगों का बहुत धन्यवाद कि आप सब यहाँ आए। हमें सबको मिलके मोदी जी को बोलना पड़ेगा कि मोदी हटाओ देश बचाओ। आप सब मेरे साथ नारा लगाइए, मोदी हटाओ, मोदी हटाओ, देश बचाओ। धन्यवाद।
मेरा आग्रह पीछे जितने भी साथी हैं बैरिकेडिंग के पास तक, उन सभी साथियों से आग्रह है कि आपको जहां जगह मिले वहां बैठ जाइए। प्लीज जहां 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 भी मुझे लोग देख पा रहे हैं, प्लीज बैठ जाइए, अपनी जगह पे बैठ जाइए। आप बैठिए, हम लोग अभी यहाँ पे हैं। इतनी आसानी से जो इनसेंसिटिव कान है मोदी जी के, जो संवेदनहीन कान है, उन कानों तक इतनी संवेदनशील बात पहुंचेगी ऐसा जान नहीं पड़ता। इसलिए आग्रह है आराम से अपनी जगह लीजिए और बैठ जाइए। जितने भी वॉलंटियर्स हैं वो भी अपनी अपनी जगह पे अपना स्थान ग्रहण करें। दोस्तों, अभी हम लोग रीना गुप्ता जी को सुन रहे थे। मैं मंच पे स्वागत करता हूं आम आदमी पार्टी की प्रदेश महिला विंग की इंचार्ज और रोहतास नगर से पूर्व विधायक सरिता सिंह जी का। आप सब लोग जानते होंगे इस देश का दुर्भाग्य कि वह नौजवान जिसने कारगिल में इस देश की अस्मिता की रक्षा के लिए लड़ाई लड़ी, मोदी जी ने अपनी आंखें बंद कर दी और उसकी अपनी धर्म पत्नी की अस्मिता की धज्जियां उड़वा दी मणिपुर के अंदर। आप सबको मालूम है कि जो वीडियो वायरल हुआ उसमें जो बहन है वो एक कारगिल योद्धा की पत्नी है। इस देश में किसका सम्मान बचेगा आप बताइए? इस देश में किस महिला को सुरक्षित महसूस करना चाहिए मोदी जी के और अमित शाह जी के लॉ एंड ऑर्डर के अंदर में? यह सारे सवाल सुलगते हुए, यह सारे सवाल आग लगाते हैं, अंदर से आंदोलित करते हैं। अठारह मई को पीड़िता की मां की ओर से एफ I R दर्ज करवाई गई और दुर्भाग्य देखिए कि उस एफ I R में क्या सेंटेंस यूज किया गया। इतने गंभीर विषय पर कहा गया, लिखा गया उस एफ I R के अंदर कि due to communal tension the case could not be reported in time. आप सोचिए, मतलब औरत की इज्जत को हमने इतने हल्के से लिया कि इस लाइन को एफ I R में दर्ज करना पड़ रहा है। ये हमारी संवेदनशीलता का स्तर है। इस देश में आधी आबादी के ऊपर जो खतरा है वो तो एन सी आर बी का डेटा खुद ब खुद बयान कर रहा है, लेकिन मणिपुर ने पिछले तीन साढ़े तीन महीने में जो देखा है और जो पूरा देश देख रहा है, मुझे लगता है कि किसी भी घर के अंदर मां बहन बेटी अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं कर रही होंगी। हमारे बीच सरिता सिंह जी मंच पे हैं, मैं उनको बुलाऊं इस डांस पर। इसके पहले मैं एक बार फिर से आग्रह करूंगा हाथ जोड़ के सभी साथियों से कि जिसके पास जहां जगह है आप प्लीज वहीं पे जगह लेके बैठ जाएं, अपना स्थान ग्रहण करें। आप बैठिए, अजय जी सबको बिठाइए, अनिल झा जी प्लीज आप भी बैठ जाइए।
सब लोग बैठ जाइए, प्लीज बैठ जाइए। सनी जी आप भी बैठिए और बिठाइए लोगों को। सचिन जी आप भी बैठिए, मैं सबको जानता हूं, नाम लेके पुकारूंगा। आप सिर्फ बैठिए मत, आप बिठाइए सबको, सबको बिठाइए। मैं आग्रह करूंगा सरिता सिंह जी से कि वो मंच पे आए और अपनी बात रखें। सरिता सिंह जी।
आप सभी लोगों का जंतर मंतर की इस क्रांतिकारी धरती पर मणिपुर में हो रहे हिंसा के खिलाफ आवाज हम सब लोग यहाँ उठाने आए हैं। एक बार मुट्ठी बंद करके जोरदार नारा लगाएंगे, भारत माता की, भारत माता की, इनकलाब, इनकलाब, इनकलाब। मोदी तेरे राज में मणिपुर जल गया आग में। दुर्भाग्य है कि ये नारे आज जंतर मंतर की धरती से लगाए जा रहे हैं। आप सभी लोग आज दिल्ली के कोने कोने से आज यहाँ पर सभी लोग आए हैं और एक मन में आक्रोश लेके, गुस्सा होके, व्याकुल होके, क्रोधित होके कि हमारे देश में यह हो क्या रहा है। पिछले तीन महीने से लगातार मणिपुर जल रहा है। पिछले तीन महीने से लगातार मणिपुर में हिंसा हो रही है और हमारे देश को माता के नाम से पूजा जाता है। मणिपुर की धरती में महिलाओं के साथ शोषण किया जा रहा है, नग्न अवस्था में महिलाओं का परेड कराया जा रहा है, पर वहां की गूंगी बहरी बीरेन्द्र सिंह की भाजपा सरकार सुध लेने को तैयार नहीं है। हमें याद है कि पिछले चार पांच दिन में मणिपुर का आक्रोश पूरे देश में फैला है। एक ऐसा वीडियो, एक ऐसा फोटो जो हम सब लोगों ने देखा, उन्होंने उस फोटो वीडियो ने हमें झंझोड़ कर रख दिया। किस तरीके से गंगा जमुना तहजीब की धरती में महिलाओं का अपमान किया जा रहा है, महिलाओं का बलात्कार किया जा रहा है। नौ साल पहले मुझे याद है, आप हाथ उठा के मेरा समर्थन करना, जब दो हज़ार चौदह में पहली बार नरेंद्र मोदी की सरकार देश में बनी थी, तो बड़े बड़े नारे और बड़े बड़े वादे किए गए थे कि बहुत हुआ महिलाओं पे वार, अब की बार मोदी सरकार, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। पर क्या नौ सालों में हमने ऐसी कोई चीज महसूस की है जिससे महिलाओं का मान सम्मान इस देश की सरकार ने बढ़ाया हो? हमारा देश आज क्रोधित हूं, आप सब लोग क्रोधित हैं। हमारा देश पता नहीं किसी चीज में तरक्की किया कि नहीं किया, पर महिलाओं के प्रति जो अपराध है उसका ग्राफ पिछले नौ सालों में लगातार बढ़ता ही चला जा रहा है और देश में बैठी सरकार सुध लेने को तैयार नहीं है। उल्टा वो कहते क्या है, जब नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन की अध्यक्षा, जिसको भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार कमीशन का अध्यक्ष बनाती है, वो ये कहती है कि ऐसी घटनाएं छत्तीसगढ़ और राजस्थान में हो रही हैं, तो छत्तीसगढ़ और राजस्थान भी तो हमारे हिंदुस्तान की ही धरती का राज्य है, वहां पे ऐसी ऐसी घटनाएं क्यों हो रही हैं? आप में से कितनों को लगता है कि अगर वो वीडियो वायरल नहीं हुआ होता, अगर वो वीडियो लोगों तक नहीं पहुंचा होता, तो ये अंधी बहरी सरकार आज जो कह रही है कि सदन पर चर्चा होनी चाहिए, वो चर्चा के नाम पे तैयार होती? कोई तैयार होती? नहीं तैयार होती, कभी नहीं तैयार होती। वो इस पूरे मामले को लीपापोती करके खत्म करना चाहते थे। खुद वहां के मुख्यमंत्री ये कहते हैं कि it is just a single incident, there has been thousand such incidents and hundred such F I R. तो ये सवाल पूछती हूँ मणिपुर के मुख्यमंत्री से, ऐसी घटनाएं हुई क्यों? तीन महीने में आपने ऐसा क्या किया कि मणिपुर को हिंसा के चपेट से बाहर निकाला जाए, मणिपुर की महिलाओं को सम्मान वापस दिलाया जाए? आज मैंने दिल्ली महिला आयोग की चेयरपर्सन का ट्वीट पढ़ा, स्वाति मालीवाल जी का। वो उन मां से मिली जिनकी बेटी के साथ ये दरिंदगी की गई। वो मां फूट फूट कर रो रही है। वो वीडियो देख के, वो आवाजें सुन के क्या हम में से किसी को भी नींद आएगी? कभी नहीं आएगी। जब तक मणिपुर को इंसाफ नहीं मिलेगा। हमारे बीच में दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष और कैबिनेट मंत्री गोपाल राय जी आ चुके हैं। एक बार मुट्ठी बंद करके जोरदार नारा लगाएंगे, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, इनकलाब इनकलाब, इनकलाब। हम अपने देश में, हमारे संविधान ने हमें राइट टू इक्वालिटी दी है, राइट टू इक्वालिटी का अधिकार दे दिया है। पर आज बहुत पीड़ा हो रही है मन में, आज हम सभी बहुत दुखी हैं, बहुत पीड़ादायक है कि राइट टू इक्वालिटी तो दूर की बात, क्या पिछले नौ सालों में केंद्र में बैठी मोदी सरकार देश की महिलाओं को, मणिपुर की बेटियों को, मणिपुर की बहनों को right to live with dignity भी दे पाई है? नहीं दे पाई है। आज यहाँ पे बैठा हर व्यक्ति बहुत ही गुस्से में है और यहाँ से कुछ ही किलोमीटर दूर देश का संसद सत्र चल रहा है, जहां पे मणिपुर पे चर्चा कराने को केंद्र सरकार तैयार नहीं है, वो सिर्फ एक फॉर्मेलिटी करना चाहती है। हम सभी लोगों ने ये देखा कि कल किस तरीके से हमारे राज्यसभा सांसद संजय सिंह जी को गैर संवैधानिक तरीके से मणिपुर में हिंसा के खिलाफ आवाज उठाने के लिए उनको संसद से बाहर फेंक दिया गया। पर मैं भारतीय जनता पार्टी, नरेंद्र मोदी की पूरी सरकार से ये कहने देना चाहती हूँ कि ये लड़ाई दिल्ली की सड़कों में, ये लड़ाई पूरे देश के सड़कों में और ये ये लड़ाई देश के संसद में आम आदमी पार्टी आम आदमी लोगों के साथ मिलकर लड़ेगी। और मणिपुर के लोगों से हम ये कहना चाहते हैं, अभी मैं जब आई तो मुझे कुछ मणिपुर के साथी पीछे बैठे मिले, हम उनसे ये कहना चाहते हैं कि आपके साथ जो अन्याय पिछले तीन महीने से हो रहा है, डबल इंजन की सरकार मणिपुर में चल रही है, केंद्र में और राज्य में, उसके बावजूद पूरा का पूरा मणिपुर जल रहा है, पूरा का पूरा मणिपुर में हिंसा हो रहा है, महिलाओं की महिलाओं का।
लोग भारतीय जनता पार्टी के अंदर बैठे हुए हैं जो मणिपुर के हालात पे भी मोदी जी की चुप्पी को डिफेंड करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे बीच मंच पे आम आदमी पार्टी की विधायिका धनवंती चंदेला जी मौजूद है, उनका स्वागत करता
अंकल जी एक मिनट, अंकल जी एक मिनट।
नारे भी लगाएंगे। आपको पता है कि वरना
रक्षा आज हम उन परिधि जी को पता ही नहीं था।
दिल्ली आम आदमी पार्टी के अध्यक्ष, ये केंद्र सरकार
कुमारी जैसा व्यक्ति बन
जल गया
तो भारत का इंडिया।
इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, वंदे वंदे वंदे। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।
साइड में
कैंडल साइड में खाली जगह पर रख दें सभी साथी।
नीचे फुटपाथ पे
सावधानी पूर्वक फुटपाथ पर रखें। धन्यवाद।
फुटपाथ पे रख दीजिए जो साइड की फुटपाथ है।
हटो हटो यार।
भाई सभी साथी ध्यानपूर्वक, किसी के हाथ पैर में ना जल जाए तो ध्यानपूर्वक सभी साथी करें।
Now it's been some years that I have been a member of